तो आईए यहां पर एक और question हम यहां पर देखते हैं यहां पर हमसे कहा गया कि हमें यहां पर देखे दो functions यहां पर दिये हुआ है fn जीन और हमसे कहा गया कि what is the relation between these two functions where जो star जो है वो यहां पर मैंने लिखा हुआ कि it is an iterative function ठीक है यह iterative function क्या होता है सबसे पहले मैं आपको यहां पर यह समझा दो let's say for example मेरे पास एक iterative function है f star n जिसको मैंने यहां पर define किया हुआ n divided by 2 ठीक है तो that means यह function count करता है उतली number of times यहां पर counting करेगा जब तक मेरा जो answer है वो converge नहीं हो जाता one value की तरफ यह क्या कहना चारा हूँ थोड़ी दिर में आपको clear हो जाएगी यह f star iterative function count करता है यहां पर मैं लिख देता हूँ कि counting perform करेगा कि कितनी बार आपका यह function चला यह एक important चीज है और यह कब तक counting करता है जब तक आपका answer जो है वो converge नहीं हो जाता let's say for example अगर इसी function के लिए मैं बात करता हूँ यहां पर n divided by 2 वाले के लिए कि यह कितनी number of times चला let's say for example मैंने लिया f star 64 ठीक है तो सबसे पहले 64 को मैं पहली बार जब divide करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा 32 इसके बाद इसको मैं फिर से divide करूँगा second time divide करूँगा तो मुझे यहां पर क्या मिलेगा 16 मिलेगा फिर third time जब divide करूँगा तो मुझे 8 मिलेगा जब 4th time divide करूंगा, तो मुझे यहां पे क्या मिलेगा? 4 मिलेगा. जब 5th time divide करूंगा, तो मुझे 2 मिलेगा. एड़ इसके बाद, जब 6th time में divide करूंगा, तो मुझे यहां पे 1 मिलेगा बस. यहां पर यहां पर stop हो जाएगा. तो total number of times मेरा कितना चला six times तो f star 64 की value आपकी आएगी six ये पताता है कि कितने number of times आपका जो function है वो चला ठीक है इसी लिए इसे iterative function बोला जाता है and this is represented with star right and इसी परकार आएए यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ कि यहाँ पर lock star हमने लिया हुआ है तो lock star let's say for example 16 अगर इसकी value हम यहाँ पर निकालते हैं ठीक है तो आपको पता है यहाँ पर based हम यहाँ पर 2 ले लेते हैं ठीक है हम assume करते हैं कि सम्में यहाँ पर 2 पढ़ा हुआ है तो अगर आप इसका देखोगे सबसे पहली बार यहाँ पर लोगा तो जो रहेगा 2 की power 4 right सबसे पहली बार चलाया तो मुझे answer क्या में यहाँ पर क्या मिलेगा 4 मिलेगा right और इसका फिर से मैं यहाँ पर log ले लेता हूँ तो इसको मुझे answer क्या पर मिलेगा 2 की power 2 that means 2 बचेगा यह second time मैंने यहाँ पर किया था और इसका फिर से अगर मैं यहाँ पर log लेता हूँ log 2 की power 2 finally मुझे यहाँ पर 1 मिलेगा तो यह third time मैंने यहाँ पर लिया तो third time के बाद मेरा यहाँ पर answer जो हो यहाँ पर converge हो गया that means मैं यहाँ पर कह सकता हूँ कि log star 16 की value आपकी कितनी रहेगी 3 रहेगी तीन बार आपका यहाँ पर यह वाला function iterative function यहाँ पर चला तो I hope you are comfortable with this आइए इसके बाद अब हम यह वाले functions को यहाँ पर compare करते हैं कि कौन सा इन में बड़ा है और कौन सा इन में छोटा है तो आइए देखते हैं Well friends, इन दोनों को compare करने के लिए हम क्या करते हैं हम यहाँ पर let's say assume कर लेते हैं इन की value जो की बहुत बड़ी value हम ले लेते हैं ठीक है ताकि हमारे पस जो number of cases हैं वो बहुत जादा हो जाए हैं तो एक बहुत बड़ी सी value में यहाँ पर assume कर लेता हूं log start यहाँ इसके बाद bracket में यहाँ पर है आपका log n ठीक है तो आप यहाँ देखो पहले यह चीज compute होगी और इसके बाद पर यहाँ पर आपका iterative function यहाँ पर करेगा तो अगर इसको यहाँ पर हम देखते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह से निकलता है log start यहाँ पर मेरा value रखता हूं log n की value यहाँ पर रखता हूं log, sorry n की value यहाँ रखता हूं तो यहाँपर मीदि का मिलेगा n की power l kittah 2, यह base आपका यहाँ पर 2 ही बमर 2 की power 65,536 right? इसका मुझे मिलेगा इसके बाद यहाँ पर मैं कह सकता हूँ इसको कुछ इस तरह से यहाँ पर लिख सकता हूँ log then log star यह 2 2 आपका यहाँ पर बचेगा तो यहाँ का simply यहाँ पर क्या बचेगा 65,536 यह चीज यहाँ पर बचेगा इसके बाद अब मैं इसका अब यहाँ से मेरा iterative function यहाँ पर काम करेगा that means मुझे पताना है कि इसकी value converge होते होते कितनी number of times यहाँ पर आपको log function चलेगा right तो इसका अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ तो यहाँ पर मुझे क्या मिलेगा log start मैं यहाँ पर कह सकता हूँ मुझे यह मिले का 2 की power 16 मिलेगा तो 2 2 आपके कट जाएंगे तो यहाँ पर आपका क्या बचेगा 16 बचेगा तो एक बार करने पर यह बचा आपको यहाँ पर पता है 16 का यही पर देखा है 16 का log start कितना होता है तो एक बार यह चला प्लस यह जो है 16 यह कितनी बार यह चलेगा अगर आप करके भी देखना चो तो देख सकते हो ना एक बार इसका हो गया दिन आपका यहाँ पर रहेगा log start आपका कितना 4 रहेगा 4 के बाद आपका कितना हो जाएगा log start आपका यहाँ पर 2 रहे जागा तो यह एक यह हो गया, एक यह हो गया, एक यह हो गया, तीन यह हो गया, right? तो टोटल नमबर अफ इसकी जो value आई, 1 प्लस 3, टोटल कितनी बार चला यह? 4 बार चला, 4 इसका answer आया, तो इस पूरी expression का, fn का जो answer आया, वो हमारा कितना आया है, यहाँ पर 4 आया, अब इसी value के लिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, gn में value रखके देखते हैं, विल फ्रेंस, तो आई अब यहाँ पर यही n की value जो है, हम gn में यहाँ पर रखके देखते हैं, तो gn में, यहाँ पर मुझसे का गया, gn is equal to log, log star n, तो iterative function इस बार log के bracket में है, that means, पहले iteration यहाँ पर हम calculate करेंगे, right, तो यह वाली चीज़ पहले calculate करेंगे, तो हम पर यहाँ पर का गया, log, फिर आपका यहाँ पर का गया, log star n की value यहाँ पर कितने ही दी हुए, 2 की power 65,536, तो सबसे पहले हम यहाँ लोग star इसकी value निकालनी है, that means, हम यहाँ यहाँ पर determine करेंगे, 2 की power 65,536, कितनी बार आपका चलेगा, right, तो अगर आप इसकी value निकालो, सबसे पहले आप देख सकते हो, सबसे पहली बार जब मैं यहाँ चलाऊँगा, तो मुझे क्या मिलेगा यहाँ पर, मुझे यहाँ पर मिलेगा log, जब सबसे पहली बार चलाया, पहली बार, let's say, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, log star 2 की power 65,536, अगर इसकी value मैं निकालता हूँ, सबसे पहली बार जब चलाया, तो मुझे यहाँ पर क्या मिला, पहली बार चलाने के बाद, मुझे यहाँ पर मिलेगा log 65,536, यह मुझे यहाँ पर मिला, right, sorry, star भी यहाँ पर, इसके बार आप देखोगा, यह चीज हमने यहाँ अल्रडी कैल्कुलेट की हुई है, कि इसके 65,536 का अगर star, कितनी बार चलता है, कितना लेता है अंसर, वो 4 लेता है, 4 बार आपका चलता है, तो यह जो है, टोटल कितनी बार चलेगा, 5 बार चलेगा, 5 तेमस चलेगा, right, तो यह पूरी एक्स्प्रेशन की वैल्यू, यहाँ पर कितनी आएगी, 5 आएगी, तो अगर हमने इतनी बड़ी वैल्यू के लिए, तो यहाँ पर आपका बड़ा है, तो यहाँ पर आपका जीन आएगा, तो यह रिलेशन निकला हमारा, फो इस पर्टिकुलर रिलेशन, आई एक और प्रॉब्लम देखते हैं, इसी टॉपिक के उपर,